यार ये सब 21 साल की उम्र में कैसे हुआ? थोड़ा इस पे प्रकाश डालो यार। बताओ हमें कि ये कब से शुरू हुआ किस किस पोजीशन से निकले फाइनली आज तक कैसे पहुँचे?
तो वो शुरू तो ऐसा हुआ था कि पापा के पास नोकिया का एक फ़ोन था जिसमें एक गेम होता था सांप वाला। आप गोली खिलाते जाओ सांप को सांप बड़ा होता जा रहा है।
करेक्ट।
तो वो मैं गेम खेलता था और पापा ऐसा होता नहीं था कि रोज़ वो मुझसे फ़ोन मांगे वो आए मेडिकल अपना काम दाम करके आए मेडिकल स्टोर से आए सो गए फ़ोन में चला रहा हूँ तो हो गया। उस दिन क्या था 2007 में वो बार बार मुझसे फ़ोन मांग रहे थे तो कॉल कर रहे थे। मैं कहा क्या हो गया? तो बोला कि युवराज सिंह ने छः छक्के मार दिए। वो टाइम था हमारे पास कलर टीवी भी नहीं थी हमारे पास। फिर मैंने देखने लगा बहुत अच्छे से देखा। जब इंडिया 2011 में वर्ल्ड कप जीती तो सेमीफाइनल और फाइनल ये दो मैच ही मैंने सीरियस होकर देखे क्योंकि सब चाचा लोग इंडिया पाकिस्तान कौन मिस करे कोई नहीं मिस करेगा। फिर 2013 से क्या हुआ कि आ, लोग मुझसे ना जब मोहल्ले में होता है खबर हो जाती है लड़के को क्रिकेट का बड़ा ज्ञान है ऐसी ऐसी बातें बोलता है। तो आईपीएल चल रहा था तो लोग मुझसे क्या सुबह सुबह पूछने आने लगे। पहले एक बंदा पूछा दो बंदे पूछे तो और तब मुझे जनरली जो नॉलेज आज है जो मुझे मतलब स्टडीज़ आज है मुझे क्रिकेट की वो तब नहीं थी। अब बहुत अलग लेवल पर आ गई। पर मैंने सोचा कि तब अगर वो तब अगर उतनी उतना नॉलेज होता तो आज तो मुकेश अंबानी को मैं नौकरी पे रख ला होता। <laughs> वो एक होता है बोलने का कि ऐसा सोचते हैं कभी कभी यार पहले इतना होना चाहिए था लेट हो गया। पर नहीं जो ऊपर वाला चाहेगा उसने चाहा तो कुछ सही समय पर ही दिया। तो धीरे धीरे बहुत लोग आने लगे। फिर एक बंदा आया लोग कहता कि तुमको पता है ये लोग पैसा कमाते हैं तुमसे पूछ के ये तुमसे मज़े नहीं लेते। तो तुम भी क्या लगा तो वो ना बीस बीस रुपये पचास पचास रुपये करके सट्टा लगाते रहो। तुम क्लास में हमने लगा ली एक पेन आता था पार्कर। वो पेन लिया महँगा सा तो पार्कर का वो लगा लिया बेट लगा ली मोहल्ले में लड़कों से लगा लिया तो वो सट्टे में मुझे डाल दिया। और वहाँ से मेरी लाइफ क्या हुई ख़राब हुई क्योंकि वो वो ऐसा सट्टेबाजी का ऐसा दलदल है जहाँ पर आप कभी जीत कर पैसा निकल नहीं सकते। और आप जीतोगे भी तो आप खुश नहीं रहोगे आप उसका डबल हार के जाओगे। तो उसके बाद क्या हुआ कि आ, मैं बहुत पैसा जीता लेकिन मैं छोटा दो हज़ार चौदह में कितना ही दो हज़ार तेरह में कितना ही बढ़ाऊँगा मैं। तो छोटा सा अब मुझे कोई पैसा क्यों देगा? नहीं देगा तो मैं क्या कर लूँगा उसका? तो लोगों ने पैसा दिया नहीं। मैंने पचास सौ रुपये से शुरू करके डेढ़ लाख रुपए कर लिए। दो हज़ार चौदह मैंने ढाई तीन लाख रुपए कमाए लेकिन मुझे पैसा नहीं मिला। फिर मैं फ्रस्ट्रेशन में दो हज़ार पंद्रह में हारने लगा। बहुत पैसा हारा ताकि चल मिलना है नहीं हम भी हार जाओ हम भी नहीं देंगे हमसे मांगे। इसलिए अब वो लोग डिप्रे ब्लैकमेल करने लगे। घर पे बता देंगे तुम मारे जाओगे ये होगा वो होगा। 2016 में ऐसा टाइम आया कि मतलब जब ब्लैकमेल करेंगे तो मेरा पैसा उतना है नहीं तो मैं घर का सामान मुझे याद है मैंने चाचा की चैन चुराई थी एक बार।
पापा ने गेहूँ बेचे गाँव में देखा कि उनके जेब में सोलह हज़ार रुपये हैं। सोलह हज़ार रुपये चुरा लिए वो दे के आया एक लड़के को। मेरा फ़ोन लेके ले लिया रोड पे रास्ते पे मुझे रोक लिया गाड़ी की चाबी निकाल ली ये सब ये सब चीज़ें होती थी। तो बड़ा मतलब बड़ा बड़ा बुरा लगता था क्या है? तो फिर पापा ने एक दिन ऐसा बोल दिया कि अब अगर शिकायत देखी तुम्हारी तो मेरा मरा मुँह देखोगे। और उस दिन इंडिया और इंग्लैंड का मैच था मुझे अच्छे से याद है। और उस मैच में युवराज सिंह ने और दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह दो हज़ार सोलह की बात है। तो युवराज सिंह ने और महेंद्र सिंह धोनी दोनों ने सेंचुरी मारी थी। इंडिया में भी मैच था किसी ग्राउंड पे। तो उस दिन मैं रात भर सोफे पे बैठा रहा। मैंने बस टीवी को मैं टीवी पे लिखा है your channel is not subscribe not recharge कुछ लिख के आ रहा था और मैं वही देख रहा हूँ बस और मैं रात भर बैठा रहा रोता रहा। उसके बाद से मैंने सोचा अब ज़िंदगी में ना ये सट्टेबाजी तो नहीं करनी कि बाप को ना शिकायत का मौका नहीं देना कुछ कर पाओ ना कर पाओ। अब वो टाइम मैं घर पे था तो अभी आपने मिला आप मिले संजीत से जो कि हमारा मैनेजर है अभी। तो संजीत ने मुझे बताया कि ड्रीम इलेवन यहाँ पर क्रिकेट के नॉलेज से टीम बनाई जाती है। मेरा भाई तो डेढ़ सौ रुपये जीत गया सौ रुपये वो करके मैं तो हार गया पचास रुपये। लेकिन उस टाइम मैंने पहली बार मैंने पेड कॉन्टेस्ट खेला। फिर 2017 में जब फिर 2016 में क्या हुआ कि वही ठंड वंड जब आई ना नवंबर दिसंबर महीना फिर जियो आ गया। अब जियो आया तो अचानक से मतलब यूट्यूब पर इंटरेस्ट बढ़ गया कि इतना नेट मिल रहा है फिर चल रहा है तो चलाने दो। तो संदीप माहेश्वरी जी का मैं देखता था वीडियो रेगुलर और टेक्निकल गुरु जी इन दोनों लोग का देख देख के मैं सोचा कि अब मैं अब संदीप माहेश्वरी जी को अगर कॉपी करूँ तो कौन आ रहा है हमारी बात सुनने? कोई नहीं आने वाला। तो मैंने क्या किया टेक्निकल गुरु जी की जो सिखा रहे हैं ना यूट्यूब पर वो मैं अपनी वीडियो बना के डाल दे रहा हूँ। और नाम रख दिया चैनल का डीजे फन एंड टेक यानी फन एंड टेक और Dwivedi ji fun and tech हो गया। अब उसमें स्ट्राइक आ गई वो चैनल तो खत्म हो गया। फिर सोचा कि यार कौन सा हमारे अकाउंट में कोई आके झाँकने वाला है तीन सौ रुपये चलो फैंटेसी में डालते हैं। तो ड्रीम में मैंने डिपॉजिट कर दी और आईपीएल के लास्ट छः मैच बचे थे दो हज़ार सत्रह में। और वो हमने छः के छः मैच हमने विन किए। हमने वो मतलब लालच नहीं किया, छोटी लीग खेली, तीन सौ से हज़ार रुपये बन जाएँ, हज़ार से ती, तीन हज़ार तैंतीस सौ रुपये बन जाए, तैंतीस सौ से दस हज़ार रुपये ग्यारह हज़ार रुपये बन जाए, इस तरह सोचा। तो हम छः में लगा था तीन मैच में हमने छः मैच में तीन सौ से साढ़े तीन लाख रुपए कमाए।
अच्छा।
हाँ क्या होता है कि लोग ना आपसे कांटेक्ट करने लगते हैं कि आपकी टीम जीत रही है, आप हमसे सौ रुपये ले लो, हमको आप टीम दे दो। मैं लोगों से पैसे लेने लगा टीम देने के लिए, जबकि उसमें मैं मेरी कोई गारंटी नहीं है कि मैं उनको जिता पाऊँगा। तो तो मैं डिजर्व नहीं करता ये चीज़।
फिर?
और मैंने पेट का सिलसिला बहुत चला दिया, मतलब अच्छा पैसा कमा रहा था, मतलब इधर पेट पे अगर लॉन्च किया उधर आठ दस लाख रुपए आ गए विद इन ट्वेंटी मिनट्स कमा लिए। ये लाइफ जी रहा था।
तो पैसा कमाना आसान बात तो है नहीं।
नहीं है,
और अगर कोई इंसान सोचता है दस बारह पंद्रह हज़ार कमा लो सुबह उठेगा तो उसको रास्ते नहीं मिलते पैसा कमाने के। लेकिन यार आप में इतना कॉन्फिडेंस था कि यार ये मुझे चीज़ दिखी है इसका तो पैसा मैं कमाई।
बट वो गलत था ना।
हाँ।
मैंने आपको बोला कभी कभी क्या होता है ऊपर वाला ना आपका एग्जाम ले रहा होता है, एक टेस्ट ले रहा होता है।
नहीं पर करते क्या थे? गलत था सही था वो अपन चलते हैं आगे।
करना ही है कुछ नहीं था हमारे पास, हमारे पास यूट्यूब चैनल था, हमारे पास ऑडियंस थी, हमें ये बोलना था कि हज़ार रुपये दो, पाँच सौ रुपये दो, हम ये टूर्नामेंट आ रहा है, इसकी हम टीम तुम लोग को व्हाट्सएप पर देंगे और तुम वो टीम लगाओगे तो हम भी जीतेंगे, तुम भी जीतोगे।
हम्म।
वो था। इतना हेट मिला कि मैंने वीडियो डाली है, दस मिनट में बारह सौ अगर व्यू आए ना, एक घंटे में बारह सौ व्यू आए तो बारह सौ व्यू में एक हज़ार ग्यारह सौ डिसलाइक है वीडियो पे, बाकी गालियाँ हैं।
रीज़न क्या होता था?
रीज़न ये कि पेड, क्योंकि अब इसमें कोई गारंटी नहीं है। आप मुझ पर भरोसा करके मुझको मुझको पैसा दो और आप हार जाओ, वो तो किस्मत पर है, मैच में एग्जैक्ट क्या होने वाला है क्या पता।
सही बात है।
और मैं वो पैसा डिजर्व भी नहीं करता था। अब मान लीजिए मैंने दो लाख रुपए कमा लिए, ठीक है, तो दो लाख रुपए ये नहीं कि कि वो लोग अब खेले, लोगों को अपना बेस्ट दूँ, बस लोग जीत जाएँ, मेरा धंधा चलता रहेगा, ये नहीं था। वो दो लाख जो कमाया वो मैं भी पूरे लगा दिया, मैंने भी इन्वेस्ट कर दिए, खराब गया, हाँ फैंटेसी में ही मैंने भी इन्वेस्ट कर दिए, तो मैं भी हार गया।
ओ फैंटेसी में।
मगर इतना खुद में कंट्रोल है कि मैं बीस हज़ार रुपये कमा के भी मैं खुश रह सकता हूँ अकेले खुद। बस कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, कुछ गोल्स हैं लाइफ के जिनके लिए पैसा चाहिए, बहुत मेहनत करनी है, बहुत पैसा कमाना है, और इतना पैसा कमाना है, इतना कुछ करना है लाइफ में कि 200-300 साल ना लोग नाम याद रखें। था
फाइनली आपको पता तो लग गया कि ये काम तो सही नहीं है, क्योंकि आप वो पैसा डिजर्व भी नहीं करते थे, स्पेकुलेशन से आप जो पैसा कमाते थे।
बिल्कुल नहीं,
फाइनली आपने कौन सा रूट पकड़ा, उसको तो बंद किया धीरे धीरे, तो अगली बार आप ढंग से एनालाइज करके।
हाँ, वही रीज़न था कि और मेहनत करने लगे, मन से करने लगे और लोग लोगों को उसका फ़ायदा मिलने लगा।
अच्छा, तो अब डायरेक्टली पैसा लेना बंद कर दिया आपने, अभी स्पेकुलेट आप।
हाँ, हम कंपनी से ले रहे हैं पैसा, अपने लोगों से नहीं ले रहे।
ओके, तो रूट चेंज कर दिया, दिमाग लगाया।
तो ये
देखो यहाँ से सीखने लायक बातें बहुत है, समझो। एक तो आप डायरेक्ट ऑडियंस से पैसा लो, तो किसी का, और डायरेक्ट ऑडियंस में ऐसे लोग हैं जो बेचारे उस पैसे से ही तो पैसा कमाना चाहते हैं, जरा समझिए। अब उनका एक पैसा डूबता है तो उनको दुख होता है, तो इधर भी उसका रेप्लिकेशन तो होगा, लेकिन फाइनली उन्होंने वहां से पैसा लेना ही बंद कर दिया।
तो गाली गलौज करेंगे। हाँ।
अब उन्होंने ईमानदारी से सर्विस दी आम आदमी को, जिससे उसने बिना पैसा, ये तो पैसा ले नहीं रहे, कुछ किए, उन्होंने पैसा कमाया, खोया भी, तो कम से कम इस बंदे ने तो पैसा नहीं लिया।
हाँ,
फाइनली इसने रूट चेंज किया, कमाया अमीरों से, रॉबिन हुड बन गए, खुद भी कमा रहे हैं, लोगों को भी कमा के दे रहे हैं और कंपनियों से पैसा, जनसेवा कर।
जनसेवा कर रहे।
ऐसे कौन कौन से क्रिकेटर है टॉप फाइव लिस्ट या टेन भी बता सकते हो आप, जिनसे आपकी बात होती है और आप मिले हो उनसे, क्रिकेटर से बात।
आ, मिला तो आ, बहुत मेरे ख्याल से पाँच छः, मैं वैसे तो पूरी इंडियन टीम से मिला हूँ, जिस होटल होटल में वो स्टे करते हैं वहीं पे हम स्टे करते हैं, मैच देखने जा रहे हैं। बट वो होता नहीं, मैं मैं उस उस चीज़ को ना मैं मिलना नहीं मानता। अरविंद भाई मुझे जानते हैं, मैं उनसे मिला तो मैं उसको मिलना मानता हूँ।
करेक्ट।
अब मैंने हाथ मिला लिया, फ़ोटो ले ली, तो मैं उसको मिलना नहीं मानूंगा, क्योंकि मेरी एक आदत है, मैं ऐसे मतलब मैं ना फ़ोटो वाला वो नहीं हूँ कि मतलब फ़ोटो ले ली तो डालना है। अगर कोई मुझे जानता है तो मैं फ़ोटो खींचूंगा, पोस्ट करूँगा, और इतना तो मतलब लोग मुझे पसंद करते हैं, सामने वाला उसको शेयर भी करेगा, वो भी कमेंट करेगा, प्यार देगा। मगर जिनको मैं जानता नहीं उनके उनसे मैं कभी फ़ोटो मांगता नहीं।
आई थिंक आपने वहाँ पे देखा, हम लोग दिल्ली में मिले थे, तब हमारा हम लोग की उतनी बातचीत नहीं थी।
हाँ।
तो हमने कभी एक बार भी वो नहीं बोला कि फ़ोटो वोटो ऐसा हो जाए। अब हम जानते हैं तो हम साथ में फ़ोटो डालें, वीडियो डालें, ठुमके लगाएँ, रील बनाएँ, कुछ भी करें, तो वो चीज़ होती है। तो बहुत सारे क्रिकेटर्स हैं। मैंने अपने भाई को फ़ोटोज़ दिलाई है, वो छोटा है अभी, तुम लो फ़ोटो, तुम इंजॉय करो, ठीक है।
हम्म।
अपने कुछ है कि क्या होता है ना कि हम पच्चीस लोग गए, हम क्योंकि वेस्ट इंडीज़ है वहाँ भी जा चुके हैं और लंदन होके आए, लॉर्ड्स में मैच देखना मेरा सपना था एक, वो मैंने पूरा किया। और रोया मैं वहाँ ग्राउंड जाकर, रोए नहीं, मैच चालू हुआ और इंडिया मतलब इंडिया टॉस जी टॉस जीती थी इंडिया, इंग्लैंड टॉस जीती थी, मैं रो रहा हूँ, लोग ये टॉस पर रोने लगा। अरे मैं इसलिए रो रहा हूँ कि मैं इमोशनल हो गया। आप सोचो कि एक ऐसा घर, एकदम पच्चीस घर वाला गांव जो है छोटा सा, वहाँ पे सपना देखना वही बड़ी बात है, वहाँ आके फिर बंदा रोएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं मतलब जो, और मैं मैं शेयर नहीं करता ज़्यादा, बहुत कम ही शेयर करता हूँ। लोगों को ये पता है जब भी मैं खुश होता हूँ मैं वॉशरूम बंद करता हूँ, बिंदास रोता हूँ, <laughs> फिर बाहर निकलता हूँ, वो और वो होता है। तो क्रिकेटर काफ़ी हैं, राशिद खान है, बहुत बड़ा प्लेयर है अफगानिस्तान का, उसमें भी बहुत अच्छी बात होती है। और इंडिया के भी कई सारे प्लेयर्स हैं। अभी सरफराज खान ये स्टार है अभी इंडिया के लिए छाने वाला, बहुत अच्छा दोस्त है मेरा। अभी रिसेंटली मेरी रिंकू सिंह से बात हुई, तो अभी हम लोग कुछ प्लान कर रहे हैं, कुछ करने का मतलब जो मतलब फैंटेसी क्रिकेट में धूम मचाए ऐसा कुछ, हम सोचे कि उससे बात करते, उससे बात हुई। आकाश चोपड़ा सर, वो तो मैं मतलब वो तो हमारे गुरु हैं एकदम, वो तो मतलब वो ना जब मेरी उनसे पहली बार बात हुई, उन्होंने बेटा कह के बात किया, उस चीज़ ने वो बहुत टच किया मुझे कि बेटा उन्होंने मुझे बोला। तो Akash sir I love you. और हर हर प्लेटफॉर्म पर जहाँ पर मैं मैं बैठूंगा वो चीज़ मैं बोलूँगा। अगर पिछले साल आईपीएल से पहले अगर आकाश सर से मेरी बात ना हुई होती तो शायद मैं एक, क्योंकि पूरे सीज़न मैंने एक वीडियो मिस करी, क्या तो तबीयत ख़राब थी या फिर मैं आया था, वरना आ, कोई वीडियो में मिस ना कर। इतना कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट होकर मैंने काम किया, inspired by only only by him. आप देखो कोई ऐसा यूट्यूबर नहीं होगा जो रोज़ एक वीडियो डाले कंफर्म आए, अनटिल अनलेस कोई ऑर्गेनाइजेशन है, इंडिविजुअल पर्सन का अगर चैनल हो रोज़ एक वीडियो आना वो बहुत बड़ी बात है। आकाश सर के चैनल पर रोज़ आती है, वो किसी भी मैच में कमेंट्री कर रहे हैं, किसी किसी भी देश में हो, लेकिन वीडियो आनी है, वो अपनी ऑडियंस का इतना ख्याल रखते हैं।
ये तो करेक्ट।
तो बहुत सारे प्लेयर्स हैं जिनसे बात होती है, बहुत सारे लोग, बहुत बड़े बड़े लोग हैं। इवन अगर कॉन्टैक्ट लिस्ट निकाल दिया ना तो बीस तीस बीस तीस हज़ार करोड़ के मालिकों के नंबर आ जाएंगे। लेकिन वो होता है कि जो लोग हमको जानते हैं हम उनसे कंसिडर करते हैं, वो हमें जानते हैं, वो हमारे दोस्त हैं, हमारे उनसे बात होती है। अगर वो मुझे जानते नहीं हैं तो मैं किसी से बोलूँगा भी नहीं कि मैं उनके मैं उनका नंबर मेरे पास है।